हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? The strongest supreme system के पिछले एपिसोड में देखा था, जो यहाँ पे मैजेस्टी है वो मेन कैरेक्टर को पनिशमेंट देती है और पनिशमेंट के तौर पे उसको यहाँ पे क्विनियन माउंटेन पे जाके पीक और वाइन लाने थे और वो सुन के जो मेन कैरेक्टर उसको यहाँ पे खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लेते और कहते कि मैं मैजेस्टी अभी जाके लेके आता हूँ। और फिर यहाँ पे अपने मन में सोचने लगता है कि यहाँ पे क्विनियन टावर पे कितने पीक हो गए और फिर अचानक से उसको लू शाओन की याद आ जाती है और अपने मन में इमेजिन करने लगता है कि वो यहाँ पे कह रही है कि मैं तुम्हारे सारे पिक चुरा के जा रही हूँ और तुम मुझे पकड़ सको तो पकड़ लो। और ये सोचने के बाद जो मैन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वहाँ से फुल स्पीड में क्विनियन माउंटेन की तरफ पहुँच जाता है और यहाँ पे जो मैजेस्टी उसको देखते रह जाती है। और अब आगे और फिर हमको वहाँ से क्विनियन माउंटेन का सीन दिखाया जाता है और यहाँ पे लू शाओयान तैयार हो रही होती है और उसकी बाकी की जो फ्रेंड होती है उसको यहाँ पे तैयार कर रही होती है। पर तभी यहाँ पे अचानक जो मैन कैरेक्टर उसका डोर ओपन करके उसके घर में आ जाता है और उसको देखते हुए लू शाओयान अपने मन में सोचती है कि वो अचानक से यहाँ पे क्यों आ गया और मैं अभी तक रेडी भी नहीं हुई, कि उसको यहाँ पे पसंद आएगा। और जो मैन कैरेक्टर लू शाओयान को देखता है तो उसने यहाँ पे बहुत अच्छे कपड़े पहने होते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा रिच लगती है। और उसको देखते हुए जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है एक ही रात में तुमने तुमने यहाँ पे मेरे सारे पिक को बेच डाला। तो वो सुनने के बाद जो लू शाओयान और बाकी के लोगों उसको यहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। और जो मैन कैरेक्टर काफ़ी गुस्सा करते हुए कहता है कि मैंने यहाँ पे कल सोचा था कि तुम यहाँ पे गरीब लड़की हो और इसलिए तुम यहाँ पे अपनी लाइफ आसानी से नहीं जी पाओगी और इसलिए मैंने तुम्हें ट्रस्ट किया था और मैंने यहाँ पे रहने के लिए जगह दी थी, पर तुमने यहाँ पे सच में मेरे सारे पिक को बेच डाला। तो वो सुनने के बाद जो लियांग होती है अपने मन में सोचती है मुझे लगता है कि इसको यहाँ पे कुछ गलत फैमिली हो चुकी है, पर यहाँ पे गुस्सा करते हुए भी कितना ज़्यादा हैंडसम लग रहा है। और फिर मैन कैरेक्टर से कहती कि मैं यहाँ पे कैसे ऑर्डिनरी लाइफ स्टॉक को बेच के इतने सारे पैसे कमा सकती हूँ। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर और गुस्सा करते हुए कहता है क्या तुमको पता है कि यहाँ पे उसकी कीमत क्या है। और फिर जो मैन कैरेक्टर अपने स्पेस रिंग से कुछ निकालते हुए कहता है कि यहाँ पे क्विनियन पिग है उसकी यहाँ पे अकेले की एक लाख तेलीसमैन प्राइस है और हम यहाँ पे इम्पीरियल सिटी की बात करें तो यहाँ पे लाखों में बिक सकते हैं। और मैं यहाँ पे अकेले क्विनियन माउंटेन की पिक की बात करूँ तो यहाँ पे उसके लाखों स्पिरिट स्टोन हो सकते हैं और तुमने सारे यहाँ पे बेच डाला। और फिर यहाँ पे लू शाओयान होती है वो कहते कि मुझे लाखों स्पिरिट स्टोन से कुछ भी फर्क पड़ने वाला है नहीं और कहते कि लुओ ई। तो सो सुनने के बाद जो लुओ यू कहते कि योर हाइनेस, तो वो सुन के जो लू शाओयान होती है वो कहते कि तुम यहाँ पे उसको हमारा गिफ्ट दे दो। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे लू यी होती है वो कहते कि हाँ। और फिर मैन कैरेक्टर सामने एक बॉक्स में बहुत सारे स्पिरिट स्टोन लेके आती है।
और कहती कि जो तुम यहाँ पे यांग डायनेस्टी में लो ग्रेड के स्पिरिट स्टोन यूज़ कर रहे हो, उसके मुकाबले में यहाँ पे एक हज़ार मिडल ग्रेड के स्पिरिट स्टोन है और उसका मैं कंपैरिजन करूँ तो यहाँ पे एक मिलियन लो ग्रेड का स्पिरिट स्टोन एक मिडल ग्रेड का स्पिरिट स्टोन बराबर गिनाता है तो प्लीज़ उसको यहाँ पे एक्सेप्ट करिए। और वो देखने के बाद मैन कैरेक्टर पूरा शॉक्ड हो जाता है और अपने मन में सोचता कि यहाँ पे क्या चल रहा है। यहाँ पे कल गरीब लड़की नहीं थी और अचानक से इतनी पैसे वाली लड़की कैसे बन गई? और कहता कि नहीं, यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है और क्या सच में यहाँ पे वो गरीब लड़की थी? और यहाँ पे जो मैन कैरेक्टर लूशान की तरफ़ देखते हुए कहते हैं, इसका यहाँ पे साइज़ तो यहाँ पे ठीक है और वो यहाँ पे ब्रेस्ट की साइज़ की बात कर रहा होता है और कहता है, भले तुम यहाँ पे कितने भी लोग बदल लो, पर मैं यहाँ पे आसानी से उसका साइज़ देख के मैं पता कर सकता हूँ और वो यहाँ पे सच में वही है। और कहता है कि नहीं, मुझे यहाँ पे कोई दूसरा रास्ता सोचना पड़ेगा और क्या वो यहाँ पे मुझे कोई चोट पहुँचाने की आई होगी तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मुझे फटाफट से यहाँ पे कुछ तो सोचना पड़ेगा। और यहाँ पे उसके पास जाते हुए कहता है कि तुम यहाँ पे मुझे पागल बनाने की कोशिश कर रही हो और मेरे काइंडनेस का फ़ायदा उठा रही है, क्या यहाँ पे मज़ाक चल रहा है? और उसको खींच के लगा देता है। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे लोयांग होती है, वो कहती है, ये सारी चीज़ें मैंने कुछ कारण से की थी और मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ। और जो मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचता है, मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए क्या? और फिर मैन कैरेक्टर कहता है कि मैं ही क्यों? और अपने मन में सोचते हैं कि यहाँ पे ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे कल गरीब लड़की थी, पर अचानक से यहाँ पे बहुत ज़्यादा अमीर लड़की बन चुकी है और वो भी एक ही दिन में यहाँ पे चल क्या रहा है। और यहाँ पे जो लू शाओयान होती है उसका हाथ पकड़ के टेबल पे बिठा देती है और कहती है कि मेरा यहाँ पे सरनेम लू शाओयान है। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है क्या लू शाओयान, क्या तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हारा नाम ऐसा रखा है या फिर तुमने खुद से रखा है? तो वो सुनने के बाद जो लू शाओयान होती है वो कहती है क्या तुमको यहाँ पे मेरा नाम पसंद नहीं आया? तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है कहता है कि नहीं, मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और यहाँ पे बोलने भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे जो लू शाओयान होती है उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती कि मैं तुमको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहती हूँ। और यहाँ पे कहती कि मैं यहाँ पे डीमन किंगडम की सबसे बड़ी प्रिंसेस हूँ और जो हमारी कंट्री काफ़ी ज़्यादा परेशानी में चल रही है, इसलिए मेरे पापा ने जो सीक्रेट ट्रेजर है मुझे दी है और कंट्री से दूर जाने के लिए कहा है। और यहाँ पे जो मेरी फिजिकल एबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड है और मेरी कंट्री को रिस्टोर करने के लिए मैं यहाँ पे एक एक्सचेंज एक्सरसाइज का यूज़ करना चाहती हूँ, जिससे यहाँ पे जो मेरी कल्टीवेशन है उसको इम्प्रूव हो जाए। पर उसके एक्सरसाइज को करने के लिए यहाँ पे एक लड़का और लड़की की ज़रूरत पड़ सकती है। और कल मैं यहाँ पे तुम्हारा टेस्ट ले रही थी और मैं अपने हस्बैंड को ढूंढ सकूँ और जिस पे यहाँ पे मैं ट्रस्ट कर सकूँ और हमारी जो कंट्री है उसकी जो ग्लोरी है वापस आ सके। और मुझे यहाँ पे वो करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आई है। और यहाँ पे जो लू शाओयान होती है वो मैन कैट को राइस खिलाने लगती है और जो मैन कैट है उससे कहता है कि रॉयल हाइनेस मैं अभी यहाँ पे प्रिंस हूँ और मैं अभी शादीशुदा हूँ और मैं एक साथ दोनों एम्प्रेस को नहीं संभाल सकता और वो यहाँ पे बिल्कुल भी सही नहीं है और आप पैसों से कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते। और यहाँ पे जो जीन रो है वो आपके मुकाबले बहुत ज़्यादा अमीर है, पर वो कभी भी यहाँ पे शो ऑफ नहीं करती।
और फिर जो मेन कैरेक्टर है वो बॉक्स उसको वापस कर देता है और कहता है कि यहाँ पे मुझे देने के बदले यहाँ पे अपने कंट्री में यूज़ करो, जिससे यहाँ पे जो आपकी कंट्री यहाँ पे रिस्टोर हो सके और प्लीज़ यहाँ पे मेरे पे पैसे वेस्ट मत करो। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे ली जाओ एकदम खुश हो जाती है और कहते हैं कि मुझसे यहाँ पे कोई भी फर्क पड़ने वाला है नहीं। और वैसे भी मैं यहाँ पे जिंग रुक का मुकाबले बहुत ज़्यादा अमीर हूँ और मेरे पास बहुत सारे स्पिरिट स्टोन है। तो वो सुनकर जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि प्रिंसेस वो यहाँ पे आपका कंट्री का सीक्रेट ट्रेजर है और उससे आप इतनी अमीर नहीं बन सकती। और मैं यहाँ पे कैलकुलेशन करूँ तो जो आपके स्पिरिट स्टोन है उसके यहाँ पे मुकाबले जो हमारा ट्रेजर है वो यहाँ पे उससे भी बहुत ज़्यादा मिलियंस में आता है। और वो सुनने के बाद जो यहाँ पे चाओवियन होती है वो यहाँ पे एक कमरे का दरवाज़ा ओपन कर देती है और उसमें बहुत सारे स्पिरिट स्टोन भरे होते हैं, मतलब अंधे स्पिरिट स्टोन रखे होते हैं और पूरा रूम स्पिरिट स्टोन से भरा होता है। और वो देखने के बाद मेन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। और यहाँ पे जो लू शाओफियन होती है वो मैन कैरेक्टर से कहती है यहाँ पे जो मेरी वेल्थ है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे मेरे सीक्रेट ट्रेजर में बिलियंस ऑफ स्पिरिट स्टोन रखे हुए। और वो देखने के बाद जो मेन कैरेक्टर अपने मन में कहता है कि यहाँ पे जो मेरे फादर इन लॉ की जो ट्रेजर रूम है इससे एकदम छोटा है और उसके मुकाबले इसका यहाँ पे जो ट्रेजर रूम है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और उसमें पास बहुत सारे स्पिरिट स्टोन रखे हुए। और ये बात का ताल्लुक बनता है कि जो उसकी फैमिली काफ़ी ज़्यादा अमीर है और वो आसानी से यहाँ पे बड़ी साइज में बढ़ सकती है। और यहाँ पे मैन उसकी वेल्थ की बात कर रहा होता है। और फिर जो मेन कैरेक्टर यहाँ पे लू शाओन से कहता है कि तुम पे जिनरू के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अमीर हो, पर मैंने जैसा पहले कहा कि यहाँ पे पैसों से कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकता। तुम यहाँ पे ड्रैगन में रह सकती हो और आराम से अपनी कंफर्टेबल ज़िंदगी बिता सकती हो। और फिर जो मैन कैरेक्टर उसको धीरे से मारता है और फिर जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है वैसे भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है और फ्यूचर में ऐसी कोई पागल जैसी हरकत मत करना और अपना बैकग्राउंड किसी को ऐसे मत बताना। और वो बात सुनने के बाद जो लू शाओयान होती है वो एकदम पूरी फ्लैट हो जाती है और उसके पैर में गिर जाती है और यहाँ पे कहती है मैं तुमको देखती हूँ, मुझे तुमको और भी पसंद करने लगती हो। और कहती है भले तुम मुझे यहाँ पे हजारों बार रिजेक्ट कर लो पर मैं यहाँ पे कभी भी हार नहीं मानने वाली। और फिर जो मैन कैट अपने आप पे सर पकड़ लेता है और अपने मन में कहता है कि मैंने यहाँ पे एक प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दी, पर मैं यहाँ पे भूल चुका हूँ कि मैं उसकी जब भी तारीफ करता हूँ उसको मारता हूँ तो उसके यहाँ पे कुछ नई एबिलिटी अवेक हो जाती है।